हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने टॉपिक nephelo turbidiometry के बारे में। तो हम देख रहे थे अपनी instrumental method of analysis B pharmacy seven semester और उसमें हमारी यूनिट सेकंड चल रही थी। तो ये हमारी यूनिट सेकंड का चैप्टर फोर मतलब लास्ट चैप्टर है और इसी के साथ हमारी जो यूनिट सेकंड है वो एकदम कंप्लीट हो जाएगी और उसके बाद हम अपनी यूनिट थर्ड यानी कि क्रोमेटोग्राफी वाले पार्ट को स्टार्ट करेंगे। तो अब अगर हम बात करें इसी nephelo turbidiometry के बारे में, तो इसमें हमारी बेसिकली छोटी छोटी दो टेक्निक हमारी मिली हुई है। पहली हमारी इसमें आती है nephelometry और सेकंड हमारी आती है इसमें turbidimetry. तो इसके बारे में तो आपने नहीं सुना होगा, लेकिन turbidimetry के बारे में आपने जरूर सुना होगा। आपको अगर याद हो तो जो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री हमारी थी फर्स्ट सेम में या और भी जगह, उसमें हमारे कुछ ऐसे सैंपल होते थे सॉल्यूशन जो हमारे थोड़े से क्या होते थे, टर्बिड होते थे। टर्बिड मतलब धुंधले धुंधले थे, यानी कि आपको अगर इस तरह देखोगे तो थोड़े मतलब क्लियर नहीं होते थे। यानी कि एक हमारा होता है क्लियर सॉल्यूशन जिससे आप क्या कर सकते हो, आर पार भी देख सकते हो, यहाँ से देखोगे ट्रांसपेरेंट टाइप होते हैं। कुछ हमारे होते हैं टर्बिड यानी कि धुंधले धुंधले से होते हैं और जिसमें आपको आर पार मतलब ईजिली बाहर इधर से अगर देखोगे तो आपको क्लियर नहीं दिखाई देता। तो ऐसे हमारे कुछ धुंधले वाले जो हमारे सॉल्यूशन सैंपल वगैरह होते हैं, इन्हीं की हम मेजर करते हैं इसी turbidimetry के बारे में। तो इस टर्बिडिटी वर्ड से तो आप थोड़े थोड़े जान पहचान वाले हो गए ही, अभी हम इसके बारे में डिटेल्स में आगे बात करेंगे। तो बेसिकली इन्हीं दोनों के बारे में हमको इस पूरे के पूरे चैप्टर में पढ़ना है। बाकी अगर क्वेश्चन के बेस पर देखें कि हमारे एग्जाम वगैरह में क्या आता है, तो मोस्टली हमारे इसमें क्वेश्चन बनता है प्रिंसिपल ऑफ turbidimetry, यानी कि जो इसमें हमारी दो टेक्निक है तो turbidimetry के प्रिंसिपल के बारे में काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। इसके अलावा अगर कभी आता भी है तो हमारा हम डिटेल में यहाँ बात करेंगे principle, instrumentation and application of nepheloturbidometry, यानी कि हम दोनों यानी कि nephelometry एंड turbidimetry दोनों के ही प्रिंसिपल, इंस्ट्रूमेंट एंड एप्लीकेशन के बारे में यहाँ पे हम बात करेंगे। तो तो चलो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल Carewell Pharma में। चलिए तो सबसे पहले हम इस दोनों टर्म को मतलब जो nephelo turbidiometry है इसको पूरे को समझते हैं। तो ये भी हमारा एक तरह से क्या है, एक एनालिटिकल टेक्निक है। मतलब अब तक जो हम पढ़ते आ रहे थे अपना I R वाला हो गया, यूवी वाला हो गया, ये सब हमारी क्या थी, एक टेक्निक थी एनालिटिकल वाली, यानी कि जिसमें हम क्या कर रहे थे, कुछ ना कुछ मीजर कर रहे थे। तो वही हमारी सेम जो हमारी nephelo turbidiometry है, ये भी हमारी एक एनालिटिकल टेक्निक है। और इसके अंदर बेसिकली हम क्या करने वाले हैं कि इसमें हम मेजरमेंट करेंगे किसमें, सस्पेंशन की। यानी कि हमारे सस्पेंशन क्या होता है, अगर आपको ये बात याद हो तो सस्पेंशन के अंदर हमारी दो चीज़ें प्रेजेंट होती हैं। हमारा जो सॉलिड पार्टिकल है वो किसी लिक्विड के अंदर क्या होता है, मिक्स होता है। और मिक्स का मतलब क्या है कि वो एक पूरा मतलब मिशिबल नहीं होता, पूरा उसमें घुलता नहीं है, उसमें वो क्या होता है, सस्पेंड रहता है। यानी कि इस तरह से हमारा क्या होगा, घूमता फिरता रहता है यहाँ पर। तो इसमें हमारे दो फेज होते हैं, एक हमारा होता है डिस्पर्जन मीडियम जिसको हम सॉल्वेंट बोलते हैं या इसको हम क्या बोल सकते हैं, लिक्विड भी बोल सकते हैं। और एक हमारा होता है सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं और इसको हम डिस्पर्स फेज बोलते हैं। यानी कि ये सॉलिड पार्टिकल हमारे इस लिक्विड के अंदर डाल दिए जाते हैं और ये इसमें क्या रहते हैं, अच्छे से मतलब पूरे मिक्स नहीं होते, लेकिन यहाँ पे डिजोल्व मतलब यहाँ पे पूरे में फैले रहते हैं, सस्पेंड रहते हैं, यानी कि इस तरह घूमते फिरते रहते हैं।
कई बार क्या होता है सस्पेंशन की खासियत कि अगर हम इसको रख देंगे तो कुछ देर बाद क्या होगा, ये हमारे सेटल डाउन हो जाएंगे, लेकिन जैसे ही हम इसको यूज़ करेंगे, सेक करेंगे तो हमारे क्या हो जाएंगे, फिर से मिल जाएंगे। अब सस्पेंशन में हमारे कुछ सिरप वगैरह आते हैं जिनके ऊपर आपने लिखा देखा होगा सेक वेल बिफोर यूज, यानी कि यूज़ करने से पहले अच्छे से इसको आप क्या कर लो, मिक्स कर लो, हिला सकते हो आप उसको। तो इसीलिए लिखा होता है कि जो हमारे ये सस्पेंडेड पार्टिकल है वो अगर नीचे बैठ जाए तो अगेन क्या हो, ये हमारे मिल मिल के क्या कर सकें, हम इसको दोबारा यूज़ कर सकें और हमारी बॉडी में ये अच्छे से आ सके। तो सस्पेंशन के बारे में आप समझ गए। अब इन्हीं सस्पेंशन को हम क्या करते हैं, यहाँ पर मीजर करते हैं। अब मीजर क्या करना है, तो भाई सस्पेंशन में एक तो हमारा हो गया सॉल्वेंट लिक्विड और दूसरे हमारे क्या है, सॉलिड पार्टिकल्स हैं। तो इन्हीं सॉलिड पार्टिकल्स को हम क्या करेंगे, यहाँ पर मीजर करेंगे कि किसी भी सस्पेंशन के अंदर ये सॉल्वेंट या लिक्विड के अलावा हमारे कितने सॉलिड के ये पार्टिकल मिक्स हो रखे हैं। इसी चीज़ को हम क्या करते हैं, यहाँ पर मीजर करते हैं। अब इसको मीजर करने की क्या जरूरत पड़ी, तो भाई सिंपल सी बात है, हमारा कोई भी जो मान लो लिक्विड है भाई, ये तो सॉल्वेंट हमारा, जो मेन इफेक्ट हमारा कोई भी सस्पेंशन दिखाएगा वो हमारा कौन दिखाएगा, ये जो हमारे सॉलिड के पार्टिकल है ये, क्योंकि यही हमारे एक्चुअल में या होंगे ड्रग्स होंगे जो इस सस्पेंशन में मिले हैं, या कोई भी हमारी चीज़ होगी तो वो यही हमारे क्या होंगे, सॉलिड पार्टिकल होंगे, जिसको हम डिस्पर्स फेज बोलते हैं, या इसको हम क्या बोलेंगे, सस्पेंडेड पार्टिकल बोलेंगे, जो हमारे लिक्विड के अंदर क्या है, सस्पेंड हो रखे हैं। तो इन्हीं की हमको मेजरमेंट करनी होती है कि ये किसी भी सस्पेंशन के अंदर कितनी अमाउंट में प्रेजेंट है, क्योंकि यही एक्चुअल में हमारे वो चीज़ है जो हमारे पूरे के पूरे सस्पेंशन की प्रॉपर्टीज़ को अल्टर करेंगे, यानी कि चेंज करेंगे, या हमारे सस्पेंशन में इफेक्ट देंगे, यानी कि एक तरह से एक्टिव इंग्रीडियंट हमारे यही सॉलिड पार्टिकल होते हैं। तो इन्हीं की मेजरमेंट करते हैं हम इस पूरे nephelo turbidity में। अब कैसे करते हैं मेजर, तो इसके लिए एक एग्जांपल समझते हैं। लेट करो ये मैंने क्या लिया, एक पूरा ग्लास ऑफ वाटर ले लिया और इसमें मैंने पानी डाल दिया। ये हमारा अभी क्या है, वाटर यहाँ पे फिल है, सिंपल सी बात समझो। अब अगर ये पानी का जो हमारा गिलास है, अगर यहाँ से आप देखोगे, इधर मान लो मैंने कुछ भी रख दी, कोई पेन वगैरह रख दी, तो आपको ये ईजिली दिखाई दे जाएगी। क्यों दिख गई, क्योंकि वाटर हमारा क्या है, एक मतलब हमारा क्लियर ट्रांसपेरेंट है, हमारी चीज़ यहाँ से आर पार हो जाती है, तो भाई सिंपल हमको दिख रहा है। लेकिन अब इसके अंदर हम क्या करें, कोई चॉक पाउडर ऐड कर दें, तो आपको क्या ध्यान होगा कि हमने यहाँ पे क्या बना दिया, एक सस्पेंशन बना दिया, जिसमें हमने सॉलिड के पार्टिकल क्या किए, लिक्विड के अंदर हमने मिक्स कर दिए, यही वाली चीज़ हमने बना दी, तो हमारा क्या बन गया, एक सस्पेंशन बन गया। अब इस सस्पेंशन में हमें मेन चीज़ क्या थी, जो इस जो हमारा पूरा सॉल्यूशन है इसको धुंधला बना रहा है, यानी कि इसको टर्बिड बना रहा है, क्या चीज़ है, हमारे ये चौक के जो पाउडर है वो। तो अब अगर हमको क्या करना है, ये चौक के पाउडरों को क्या करना है, मीजर करना है। तो अब अगर आप यहाँ पे ध्यान दोगे कि मान लो ये हल्का सा हमारा धुंधला हुआ है, यानी कि हल्का सा हमारा टर्बिड हुआ है, तो हम बोल सकते हैं कि भाई इसमें जो चौक के पाउडर वो हमारे कम मिले हैं। अब मान लो अगर हम बोलें ये भाई बहुत ही ज़्यादा टर्बिड हो रखा है, तो हम सिंपल ईजिली बोल सकते हैं कि इसमें जो चौक के पाउडर है वो हमारे बहुत ही ज़्यादा मात्रा में क्या हो रखे हैं, मिक्स हो रखे हैं। तो अब अगर हम ये अनुमान लगाएं तो हम किसी भी सस्पेंशन के अंदर जो हमारा डिस्पर्स फेस है, जो हमारे सस्पेंडेड पार्टिकल है, उसको हम मीजर किस बेस पे करेंगे, उसकी टर्बिडिटी को चेक करके करेंगे, यानी कि वो हमारा कितना टर्बिड हो रखा है उस चीज़ को हम यहाँ पर चेक करके करते हैं। तो वही है यहाँ पर कि हम क्या करेंगे यहाँ पर कि we can measure the concentration of disperse phase by measuring the turbidity of suspension. कि हम इजीली यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि हम जो अगर हमें ये सॉलिड के जो पार्टिकल हैं या डिस्पर्स फेज है इसको अगर हमें मीजर करना है तो हम इस पूरे सस्पेंशन की टर्बिडिटी को मीजर कर लेते हैं कि ये हमारा कितना धुंधला है। और अगर इस चीज़ को हम मीजर कर लेंगे तो जितना ज़्यादा टर्बिडिटी उतने ही ज़्यादा हमारे क्या होंगे, इसके अंदर हमारे सॉलिड के ये पार्टिकल होंगे। तो इस तरह हम ईजिली यहाँ पर पता लगा सकते हैं कि कैसे क्या है।
अब इसके अंदर हमारी दो चीज़ें आती हैं, एक हमारी nephelometry, एक हमारी होती है turbidimetry. ये केवल एक बेसिक इंट्रोडक्शन है, प्रिंसिपल हमारा थोड़ा सा अलग होता है, तो वो अब यहाँ पर आप समझो प्रिंसिपल ऑफ nephelo turbidiometry, यानी कि हमारा nephelometry का और turbidimetry दोनों का यहाँ पे आपको प्रिंसिपल समझना है। तो आप सिंपल सी बात पहले आप समझ लो बेसिक फंडा कि जैसे मान लो हमारे ये कोई भी क्या है एक सस्पेंशन है जिसके अंदर आपको ये दिख रहे होंगे, ये हमारे क्या है सॉलिड के पार्टिकल है, बाकी हमारे लिक्विड है। तो जब भी हम कोई भी बीम ऑफ लाइट, यानी कि अब तक जो हम लाइट पास कर रहे थे, जैसे हम कोई भी यहाँ पे बीम ऑफ लाइट पास करेंगे, वो हमारा क्या होगा, वो यहाँ पर चार चीज़ें हमारी करेगा। एक हमारी करेगा एब्जॉर्ब हो जाएगा। एब्जॉर्ब मतलब जो हमारे पार्टिकल है वो क्या करेंगे, इस लाइट को थोड़ा सा क्या करेंगे, अपने अंदर एब्जॉर्ब करेंगे, पहली चीज़ हो गई। दूसरा हमारा होगा रिफ्रैक्ट करेंगे। रिफ्रैक्शन आपको पता क्या होता है, थोड़ा सा क्रॉस करके यहाँ पे जैसे पार्टिकल आया थोड़ा सा अलग रेंज पे क्या कर दिया इन्होंने, इस तरह से क्या कर दिया, इसको इधर उधर भेज दिया, रिफ्रैक्ट हो गए। एक हमारा आता है रिफ्लेक्ट। रिफ्लेक्ट मतलब यहाँ पे मान लो कोई पार्टिकल है, रेज आई, ऐसे करके तुरंत इसने क्या किया, अपने बैक बुला लिया, या इस तरह क्या होगी, रिफ्लेक्ट हो गई, वो हमारी वापस आ गई। ये हमारी क्या होती है, रिफ्लेक्ट होती है, मतलब क्रॉस नहीं किया उसने उस पार्टिकल को, लाइन हमारी रिफ्लेक्ट हो गई। रिफ्लेक्ट थोड़ा सा लगता है, रिफ्लेक्ट मतलब इसने क्रॉस करके ऐसे चला गया, ये हमारा हो गया रिफ्लेक्ट। अब जो बची कुची हमारी लाइट होगी वो हमारी क्या हो जाती है, ट्रांसमिट हो जाती है। अब ट्रांसमिट वाले पार्ट को आपको समझना है। ट्रांसमिट हमारी वो लाइट होगी वो जिस वो किसी भी पार्टिकल से क्या होगी, टकराएगी नहीं। यानी कि मान लो ये हमारे यहाँ पे तीन पार्टिकल हैं सॉलिड के, ये हमारे तीन पार्टिकल हैं, तो इधर लगने के बाद ये हमारे क्या हो रही हैं, इधर उधर एब्जॉर्ब हो रहे हैं, रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, लेकिन जो बची कुची लाइन है हमारी लाइट है वो इधर गई और वो किसी से टकराई नहीं और वो ऐसे बाहर निकल गई, तो इसको हम बोलते हैं क्या, ट्रांसमिटेड लाइट, यानी कि ये हमारी वो चीज़ है जो एक्चुअल में ट्रांसमिट हो जाएगी। तो ये था हमारा इसका मतलब बेसिक फंडा हमारे इन चार चीज़ों का। अब समझो प्रिंसिपल कि हमारा ये किस सिद्धांत पे काम करता है। तो पहले हम समझते हैं nephelometry के बारे में। तो अब इसमें क्या होता है, सिंपल ये समझो, मान लो ये हमारा कोई भी एक सस्पेंशन है और यहाँ से हमने क्या की, लाइट अपने सोर्स यहाँ से पास की, तो जब हमारी लाइट पास होगी और वो जब इनसे टकराएगी, हमारे जो भी सॉलिड पार्टिकल इनसे टकराएगी, तो वो हमारी क्या हो जाएगी, स्कैटर्ड हो जाएगी। स्कैटर्ड मतलब क्या होगी, वो चारों तरफ, यानी कि इधर उधर हर तरफ क्या होगी, वो लाइट हमारी क्या करेगी, रिफ्लेक्ट और रिफ्लेक्ट करेगी, इस तरह से हमारी पूरी आ जाएगी। ये हमारी कुछ हमारी ट्रांसमिट भी होगी, तो इस तरह से हमारी क्या होगी, ये स्कैटरिंग ऑफ लाइट होती है। अब स्कैटरिंग ऑफ लाइट का इफेक्ट आपने टिंडल इफेक्ट में बहुत बार पढ़ा होगा कि आप किसी भी ऐसे सॉल्यूशन से, मैंने जो फर्स्ट यूवी वाली वो पढ़ा आपको वो दिखाई थी वीडियो, उसमें भी मैंने दिखाया था, जैसे ग्लास से हम लाइट पास करते हैं, लाइट हमारी इस तरह हो जाती है, स्कैटर्ड हो जाती है। यानी कि सिंपल मान लो ये हमारा सॉल्यूशन है और लाइट अगर ऐसे हम जा रही है तो वो हमारी क्या हो जाएगी, इस तरह से क्या हो जाएगी, स्कैटर्ड हो जाएगी। लाइट हमारी थोड़ी सी क्या हो जाएगी, फैल जाती है। क्यों फैल जाती है, इसके अंदर जो हमारे सॉलिड के पार्टिकल होते हैं वो इसको स्कैटर्ड कर देते हैं, यानी कि इधर उधर क्या कर देते हैं, ट्रांसफर कर देते हैं। तो ये स्कैटरिंग ऑफ लाइट वाला आपने फंडा पढ़ा होगा। तो हम क्या करते हैं, हम इसी स्कैटरिंग की जो हमारी ये लाइट हो रही है, रेज हो रही है, इसकी इंटेंसिटी को हम मेजर कर लेते हैं कि जो हमारी ये रेंज जो स्कैटर्ड इधर उधर हो रही है वो हमारी किस कितनी हो रही है, इसी को हम मेजर कर लेंगे। अब सिंपल सा फंडा, आप एक बात बताओ कि मान लो इसके अंदर हमारे क्या है, कम सॉलिड के पार्टिकल हैं, इसके अंदर हमारे ज़्यादा के पार्टिकल हैं, तो हमारी लाइट स्कैटर्ड कहाँ ज़्यादा होगी, ऑब्वियसली बात है भाई, इसमें हमारी लाइट ज़्यादा स्कैटर्ड होगी। इसके पीछे रीज़न क्या है कि यहाँ पर हमको क्या मिलेगा, जो हमारा ज़्यादा वाला है इसमें स्पेस ही नहीं मिलेगा लाइट को कि वो बाहर ट्रांसमिट हो। मैक्सिमम लाइट क्या होगी हमारी, जो पार्टिकल से टकरा के इधर उधर चली जाएगी। और ट्रांसमिट होने के लिए हमें क्या चाहिए था कि हमारी जो लाइट है वो किसी भी पार्टिकल से ना टकरा के सीधे निकल जाए। तो वो हमारा ट्रांसमिट वाला लाइट इस कम वाले, यानी कि जिसमें कम हमारे पार्टिकल है उसमें हो सकता है, लेकिन इसमें नहीं हो सकता। तो वही ऑब्वियसली बात है कि जिसमें हमारे पार्टिकल क्या होंगे, ज़्यादा होंगे, उसमें हमारी लाइट स्कैटरिंग क्या होगी, देखने को ज़्यादा मिलेगी। तो बस nephelometry में हमारा बेसिकली क्या हो रहा था कि हमारे जो भी ये पूरा का पूरा सैंपल है इसके अंदर जो भी हमारी ये लाइट है, तो जैसे ही हम यहाँ से बीम ऑफ लाइट अपनी लाइट सोर्स पास करते हैं, हमारी लाइट जो भी है वो स्कैटर्ड होगी। तो इसी स्कैटरिंग वाली लाइट जो हमारी हो रही है इसकी इंटेंसिटी को हम क्या करते हैं, मेजर कर लेते हैं। अब एक बात और समझ रहे हो यहाँ पे कि हमारी लाइट है वो किसी भी डायरेक्शन में जा रही है भाई, इधर भी जा रही है, उधर भी जा रही है, उधर भी जा रही है। तो इसके दो तरीके होते हैं। एक तो है कि हम जगह जगह पे क्या कर सकते हैं, अपने डिटेक्टर यहाँ पे पुट कर सकते हैं। हमने इस तरह कर दिया डिटेक्टर पुट, लेकिन ये सब पॉसिबल नहीं होता बहुत ज़्यादा, ये हम कभी कभी करते हैं। तो मोस्टली यहाँ पर एक मतलब क्राइटेरिया, स्टैंडर्ड क्राइटेरिया फिट कर दिया गया कि हमारी जो लाइट यहाँ से जा रही है, जो स्कैटर्ड हो रही है, तो जो लाइट हमारी यहाँ पे आएगी इस नीचे की तरफ आएगी नाइन्टी डिग्री के एंगल पे, यानी कि मान लो ये हमारी यहाँ पे बीम ऑफ लाइट इस तरह जा रही है, तो यहाँ हमारे ये सैंपल है, तो ये हर तरफ हमारी स्कैटर्ड हो रही लाइट, तो जो लाइट हमारी इसके 90 डिग्री पे आएगी, यानी कि ये जो एंगल हमारा 90 डिग्री बनेगा, इस वाली लाइट की इंटेंसिटी को हम यहाँ मेजर कर लेते हैं और उसी के बेस पर हम यहाँ पर बताते हैं कि इसके अंदर कितने हमारे क्या है सैंपल पार्टिकल यहाँ पे मतलब प्रेजेंट है। और इसको मेजर करने के लिए हम यहाँ पर कौन सा लगाते हैं अपना फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब, यानी कि हम शॉर्ट में अगर लिखें तो पी एम टी लगा सकते हैं, यानी कि फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब, वो हम यहाँ पर फिट कर देंगे। डिटेक्टर जिसके बारे में आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो कि हमारी रेंज आएगी, उसको ये क्या करेगा, एक हमारा कैथोड है, बाकी हमारे डायनोड है, जो उसको सेकेंडरी मिशन से हमारे आउटपुट को बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं। तो वही हमारे यहाँ डिटेक्टर लगा होगा, उसके बाद हमारे जो भी रिजल्ट है उनको रीड आउट डिवाइस में मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको समझ ये आ रहा होगा कि हमारी इतनी लाइट जा रही है, ये तो हमारी बेस्ट हो रही है, तो भाई ऑब्वियसली बात है कि हमारे जितने पार्टिकल होंगे उसमें से हमारे इधर भी आएंगे, 90 डिग्री पर भी आएंगे, तो उसी के बेस पर हम यहाँ डिटेक्टर हमारा क्या करेगा, पीएमटी वाला लगा, याद रखना पीएमटी वाला क्या होता है, अगर लो जो हमारे सिग्नल होते हैं उसको भी ये हाई में कन्वर्ट कर देता है, क्योंकि ये फोटो मल्टीप्लाई ट्यूब है, ये हमारा मान लो एक रेंज आ रहा है तो उसको भी मल्टीप्लाई कर करके हमको हाई एप्टीट्यूड वाला सिग्नल प्रोवाइड करता है। तो बस हम इसी के अनुमान बेस पर क्या करते हैं, हमारा डिटेक्टर फिट कर देते हैं जो भी सेट करना है, और इसी के बेस पर जो हमारी लाइट है नाइन्टी डिग्री पर आ रही है उसी के बेस पर हम इस पूरे कंसंट्रेशन को बता सकते हैं। तो इसमें हमारा क्या होता है, बेसिकली हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किससे, जो हमारा कंसंट्रेशन ऑफ सैंपल होगा, यानी कि कंसंट्रेशन जो हमारे इसकी सॉलिड पार्टिकल के हम करेंगे, it directly proportional to the intensity of वो इंसिडेंट स्कैटरिंग लाइट, यानी कि जितनी भी हमारी ये लाइट स्कैटर्ड हो रही है या जो हमारी ये लाइट आ रही है इससे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो हमारी जितनी ज़्यादा ये लाइट हमको देखने को मिलेगी उतने ही ज़्यादा हमारे इसके अंदर क्या होंगे, पार्टिकल प्रेजेंट होंगे। तो ये हमारा होता है nephelometry का प्रिंसिपल कि इसके अंदर बेसिकली क्या है कि हम यहाँ से जो भी अपनी लाइट पास करेंगे वो हमारी यहाँ सैंपल में जाएगी, उसके बाद वो स्कैटर्ड होगी, तो स्कैटर्ड वो हर तरफ होती है। तो जो हमारी 90 डिग्री पर, यानी कि यहाँ से मान लो ये बीम ऑफ लाइट है जो एंट्री हुई, ये सॉलिड का पार्टिकल हमारा इससे टकरा के जो भी लाइट हमारी जगह जगह जा रही है, लेकिन जो हमारी इसके एक्जैक्टली नाइन्टी डिग्री पर आएगी उस वाली लाइट को हम क्या करते हैं यहाँ पर पीएमटी फोटो मल्टीप्लाई ट्यूब से मतलब डिटेक्ट कर लेते हैं कि कितनी आ रही है इंटेंसिटी ऑफ, और उसको हम रीड आउट सिग्नल में देख लेते हैं। और इसमें फंडा लगता है कि जो हमारी इंसिडेंट ऑफ स्कैटरिंग लाइट है, जो हमारी स्कैटर लाइट हो रही है, incident of scattering light is directly proportional to the concentration of a sample, या जो हमारा ये जो भी सॉल्वेंट पार्टिकल है वो। तो वही है कि जितनी ज़्यादा हमारी लाइट आ रही है उतने ही ज़्यादा हमारे पार्टिकल होंगे। एक तरह से हमारा बियर लॉ डायरेक्टली यहाँ पे लग गया कि intensity of scattering light is directly proportional to the concentration of a solid particle. तो यही हमारा होता है nephelometry में, इसमें हम इसी तरह से पूरा का पूरा मेजर कर लेते हैं। तो अगर इसको हम पढ़े तो बोल सकते हैं कि they are based on the scattering of light by non transparent particle. ये लिखना जरूरी है क्योंकि नॉन ट्रांसपेरेंट मतलब क्या है कि हमारी ये ट्रां-, ऐसा नहीं है, मतलब लिक्विड जैसे नहीं है कि इसमें से हमारे आर पार हो जाएगी, हमारी इसमें लाइट क्या होगी, स्कैटर्ड ही होगी, इधर उधर ही जाएगी, क्योंकि ये हमारे क्या है नॉन ट्रांसपेरेंट है, ये हमारे आर पार वाले सब्सटेंस नहीं है। और वही बाकी है कि सस्पेंड इन सॉल्यूशन यानी सस्पेंशन के अंदर, तो when a light directly passes through the sample, हमारी लाइट से पास करेगी, हमारे जो सस्पेंडेड पार्टिकल है वो रेडिएशन को स्कैटर्ड करेंगे, और जो रेडिएशन हमारी राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री पर होगी उसको हम क्या करेंगे, उस वाली बीम को हम मीजर कर लेंगे, और वो मीजर हमारी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कंसंट्रेशन ऑफ पार्टिकल के। अब इसमें एक खास बात यह है कि nephelometry को हम बेसिकली क्या करते हैं, लो कंसंट्रेशन वाले सॉल्यूशन को क्या करते हैं, मीजर करते हैं, यानी कि जो भी हमारे ये पार्टिकल हैं जिसमें हमारी ये लो कंसंट्रेशन होगी, इसमें हम क्या करते हैं, इस nephelometry का यूज़ करते हैं। तो ये था बेसिकली हमारा nephelometry के बारे में। अब हम समझते हैं अपना turbidimetry के बारे में। तो अभी हम इसके डायग्राम भी देखेंगे, पहले आप समझ लो turbidimetry के बारे में। तो इसमें बेसिकली क्या हो रहा था, जो मैंने आपको बताया कि यहाँ पर हमारी लाइट जा रही थी और वो इधर स्कैटर्ड हो रही थी, तो हमारी इसमें कुछ लाइट ऐसी थी जो डायरेक्टली हमारी ट्रांसमिट होती जा रही थी, उन्हें इस स्कैटरिंग से कोई मतलब नहीं था, वो ट्रांसमिट हो रही थी। और ट्रांसमिट हमारी कैसे हो रही थी, तो वो चीज़ मैंने आपको यहाँ दिखा दी कि मान लो ये हमारा कोई भी एक सॉल्यूशन है पूरा का पूरा, और ये हमारे वो है, ये हमारे पार्टिकल है, तो इसमें एक बीम ऐसी होगी जो किसी से नहीं टकरा के वो डायरेक्टली क्या हो जाएगी, इंसिडेंट, जैसे यहाँ से गई वैसे ही हमारे यहाँ बाहर निकल जाएगी। इसको हम ट्रांसमिटेड लाइट या ट्रांसमिटेड रेडिएशन बोलते हैं। तो जो हमारा ये turbidimetry है, इसके अंदर हम इसी ट्रांसमिटेड लाइट को जो है ना, इसको हम मेजर करते हैं, और ये हमारा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ये चीज़ आपको याद रखना है, जो हमारा nephelometry है उसमें डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यहाँ पे जो हमारी ट्रांसमिटेड लाइट होगी वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी। अब इसके पीछे लॉजिक क्या है उसको आप समझो। तो हमारे यहाँ पर मान लो यहाँ पर हमारे पास दो सॉल्यूशन है। अब आपको साफ साफ दिख रहा है कि इसके अंदर हमारी कंसंट्रेशन ज़्यादा है, इसके अंदर हमारी कंसंट्रेशन कम है, किसकी, सॉलिड पार्टिकल की, और ये हमारे सस्पेंशन है। तो अब अगर मैं यहाँ से लाइट को पास करता हूँ तो मेरी मैक्सिमम लाइट ट्रांसमिट कहाँ से होगी भाई, इसमें जाएगी, इसमें देखो यहाँ पे टकरा गई, इधर टकरा गई, एक ये पास हो गई, फिर इधर टकरा गई, ये टकरा गई, इधर गई, ये एक पास हो गई, फिर यहाँ गई टकरा गई, इधर से एक हो गई, फिर यहाँ से टकरा गई, यहाँ टकरा गई, एक निकल गई, ये टकरा गई, ये टकरा गई, यहाँ पे एक निकल गई। तो अगर हम क्वांटिटी में देखें तो हमारी लगभग चार लाइट पास निकल पाई। यहाँ से अगर देखे जाए तो एक हमारी यहाँ निकल गई, फिर एक और इधर निकल गई, इससे टकरा गई, इससे हमारी निकल गई, यहाँ तो दो तीन निकल जाएंगी हमारी आराम से, इसमें टकरा गई, इसमें टकरा गई, ये निकल गई, ये निकल गई, फिर यहाँ टकरा गई, ये निकल गई, ये निकल गई।
तो अब हमको यहाँ देखने को मिल रहा है कि जिस भी पार्टिकल में हमारे जो कंसंट्रेशन है वो हमारी कम है, उसमें हमको ट्रांसमिट जो हमारी लाइट बाहर निकल गई वो हमको ज़्यादा देखने को मिल रही, जिसमें हमारा कंसंट्रेशन ज़्यादा है उसमें ये ट्रांसमिट लाइट हमको क्या है कम देखने को मिल रही है। तो वही तो हमारा टर्बिडिटी का प्रिंसिपल है कि transmitted light is inversely proportional to concentration, कि हम क्या करेंगे, हम कोई भी सैंपल से अपनी ये लाइट जो हमारा सोर्स है इससे हम बीम ऑफ लाइट पास करेंगे और हम इस ट्रांसमिटेड लाइट को मेजर कर लेंगे। अब ये ट्रांसमिटेड लाइट जिसमें अभी हमारी कम निकलेगी उसमें हम बोल सकते हैं कि हमारे जो कंसंट्रेशन है, मान लो ट्रांसमिटेड लाइट अगर हमारी कम निकली तो इसमें कंसंट्रेशन हमारी क्या होगी, ज़्यादा होगी, मतलब इसमें हमारे सैंपल पार्टिकल ज़्यादा है। अगर किसी में ट्रांसमिटेड लाइट ज़्यादा निकल के आ गई तो हम बोल सकते हैं कि इसमें हमारी कंसंट्रेशन क्या होगी, कम होगी। तो हम क्या कर रहे हैं कि ईजिली हम इस ट्रांसपेरेंट जो हमारी ये ट्रांसमिटेड लाइट है इसको मेजर करके हम ईजिली उसके कंसंट्रेशन को बता पा रहे हैं। अब ये मोस्टली हम जो है हाई कंसंट्रेशन वाले सॉल्यूशन पे क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पर जो हमारी ट्रांसमिट है वो हमारी कम हो पाएगी लाइट, तो हम यहाँ पर ईजिली यानी कि ट्रांसमिट को हम ईजिली क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। अब इसके पीछे भी लॉजिक है कि भाई यहाँ पर हमारी कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है, तो अब अगर यहाँ से हम लाइट सोर्स पास करेंगे तो हमारी स्कैटरिंग क्या होगी, बहुत ही ज़्यादा होगी, और जब हमारी स्कैटरिंग बहुत ज़्यादा होगी तो अब भाई इसमें आप बिल्कुल मतलब पता तो लगा नहीं सकते, तो इसमें हमारी सबसे कम क्या होगी, ट्रांसमिट होगी। तो हम इसी ट्रांसमिटेंस को क्या कर लेते हैं, मेजर कर लेते हैं, और इसी ट्रांसमिटेंस के बेस पर हम यहाँ की कंसंट्रेशन को क्या कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं। तो वही सिंपल था यहाँ पे लॉजिक है। अगर हम turbidimetry को यहाँ बोले तो लिख सकते हैं they are also based on scattering of light, scattering of light पर ही मतलब बेस करता है, लेकिन इसमें क्या होता है हमारे हाई कंसंट्रेशन वाले सस्पेंशन को मेजर करते हैं। तो जब हाई कंसंट्रेशन है तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट हमारी डिफरेंट डिफरेंट जगह पे और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होगी, इन ऑल डायरेक्शन होगी, तो भाई मेजर करना मुश्किल है। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, हम ट्रांसमिटेड लाइट को मेजर करते हैं जो 180 डिग्री पर हमारी सीधी जाती है। तो ये हमारी होती है टर्बिडिटी, और ये हमारी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है कि हमारी जो ट्रांसमिटेंस है वो जितनी ज़्यादा होगी हमारे कंसंट्रेशन क्या होगी उतने कम होंगे। अब अगर इनके हम डायग्राम यहाँ पर देखें तो आप देख सकते हो, पहले हम देखते हैं nephelometry का। तो यहाँ पर एक हमारा होता है लाइट सोर्स, यहाँ से हमारी जाएगी, यहाँ हमारा लगा होता है लेंस, यहाँ से जाएगी, और ये दोनों एंगल हमारे बराबर जाएंगे, जितना डिस्टेंस इससे है उतना डिस्टेंस हमारे यहाँ होगा सैंपल पे। फिर यहाँ से हमारी लाइट इधर जाएगी सैंपल के बाद, यहाँ जाके हमारी लाइट ये स्कैटर्ड होगी जगह जगह, तो जो हमारी यहाँ 90 डिग्री वाले पे आएगी इधर वाले पे, उस लाइट को हम यहाँ पर अपने पीएमटी यानी कि फोटो मल्टीप्लाई ट्यूब से क्या करेंगे, डिटेक्ट कर लेंगे, और रीड आउट डिवाइस से हमको वो जो भी रिजल्ट है वो देखने को मिल जाएगा। इसमें एक बात करनी है क्या, एंगल हमारा 90 डिग्री रहेगा, और जो हमारी यहाँ पर स्कैटरिंग ऑफ लाइट है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हमारी होगी कंसंट्रेशन के, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे समझ गए होंगे। सेम फंडा हम turbidimetry में यहाँ पर देखें तो इसमें भी हमारा लाइट सोर्स है, यहाँ पर लेंस है, यहाँ पे हमारा सैंपल है जिसके अंदर सैंपल भरा है, यहाँ से जाएगी लाइट, लेंस से होते हुए सैंपल पे जाएगी, यहाँ से स्कैटर्ड होगी हर तरफ। तो यहाँ पर जो हमारी लाइट सीधी जा रही है उसको हम लेंस की मदद से डिटेक्टर पे पढ़ेंगे, यहाँ डिटेक्टर हमारा फोटो ट्यूब यूज़ किया जाएगा और रीड आउट डिवाइस में हम उसका रिजल्ट यहाँ पे देख लेते हैं। और इसमें हमारी ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि जो हमारी यहाँ ट्रांसमिटेड लाइट है वो जितनी ज़्यादा होगी कंसंट्रेशन उतना कम होगा, ट्रांसमिटेड जितनी कम होगी कंसंट्रेशन हमारा उतना ज़्यादा होगा। तो इस तरह हम यहाँ पर मेजर करते हैं। ट्रांसमिटेड लाइट आप समझ गए वो वाली होगी जो किसी को मतलब टच नहीं करेगी, वो हमारी सीधी यहाँ पे बाहर निकल जाएगी, और ये हमारा हाई कंसंट्रेशन में ऑलमोस्ट कम ही देखने को मिलता है। तो ये हमारी turbidimetry के बारे में हो गया। तो यही था बेसिक इसका प्रिंसिपल क्या कैसे होगा।
instrumentation आप यहाँ देख ही ली दोनों की यहाँ पर। अब अगर हम इसको थोड़ा सा वैसे पढ़ें तो instrumentation में हमारे तीन मेन कंपोनेंट होते हैं। पहला हमारा सोर्स आता है, दूसरा डिटेक्टर आता है, तीसरा हमारा आता है सैंपल सेल। तो सोर्स में बेसिकली हम लाइट का यूज़ कर सकते हैं, व्हाइट लाइट जो नॉर्मल वाली होती है वो, या इसमें हम मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन वाली लाइट का भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, दोनों के अंदर ही बेसिकली। अब इसमें एग्जाम्पल हमारे मरकरी आर्क हो गया, या लेजर वाली बीम को हम यूज़ कर सकते हैं, या कई कई जगह हम टंगस्टन लैंप का भी यूज़ कर सकते हैं। डिटेक्टर की बात करें तो nephelometry में हम पीएमटी वाला यूज़ करेंगे, फोटो मल्टीप्लाई ट्यूब, और turbidimetry में हम फोटो ट्यूब का यूज़ करेंगे। nephelometry में ये हमारा 90 डिग्री पर लगेगा और ये हमारा जितना पास होगा उतना ही हमको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। turbidimetry में ये 180 डिग्री पर रहेगा और ये ट्रांसमिटेड लाइट को मेजर कर देगा। सेल्स की बात करें तो ये हमारे बेसिकली वो चीज़ है जिसमें हम सैंपल को रखेंगे। अब ये हमारा बेसिकली ऑक्टागोनल सेल का हम बनाए जाते हैं। इसके पीछे रीज़न है कि यहाँ से हमारी जो मतलब वो है स्कैटरिंग है वो हर तरफ होती है, तो इसलिए हम इसको बनाते हैं। तो इससे क्या है कि हम जगह जगह अपने कभी अगर हमको ज़रूरत पड़ती है तो हम जगह जगह भी अपने जो भी हमारे डिटेक्टर हैं उनको हम यहाँ पर पुट कर सकते हैं अगर हमें मैक्सिमम रीडिंग यहाँ पर पढ़नी होती है। तो ये हमारे यहाँ पर कुछ सेल्स होते हैं। तो यही था बेसिकली हमारा instrumentation डायग्राम। आप यहाँ से ये वाले बना देंगे, वही हमारे ईजी है। तो मेन ये था हमारा turbidimetry का प्रिंसिपल, वो मैंने आपको यहाँ समझा दिया है, सारी कहानी यहाँ पर लिखी हुई है और कैसे क्या होगा वो आप यहाँ पे समझ चुके हो। अब अगर हम एप्लीकेशन की बात करें तो ये बेसिकली हमारा गैसेस, लिक्विड और सॉलिड तीनों ही चीज़ों को यहाँ पर मेजर करने की दम रखता है। अब जैसे हम समझते हैं सबसे पहले इनऑर्गेनिक एनालिसिस। इसके अंदर बेसिकली क्या होगा कि हमारे मान लो कोई कोक हो गया या कोल हो गया या ऑयल वगैरह हो गया, इसके अंदर कोई हमारा सल्फेट का पार्टिकल तो नहीं प्रेजेंट है। अब मान लो एक हमारे ये पास ऑयल है, अब ऑयल के अंदर जितने हमारे सल्फेट के पार्टिकल हैं तो वो हमारे सॉलिड पार्टिकल की तरह काम करेंगे और ऑयल हमारा लिक्विड है, तो दोनों मिलकर क्या बन जाएंगे, एक तरह से सस्पेंशन बन जाएगा। Then हम इसकी क्या कर सकते हैं, मेजरमेंट कर सकते हैं। तो इसमें हम बेसिकली सल्फेट, कार्बोनेट, क्लोराइड, ये हमारे कुछ आयंस होते हैं, इनको हम क्या करते हैं, मेजर यहाँ पे करते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, क्वांटिटेटिव डिटर्मिनेशन हो गया। अब एग्जाम्पल एक और है कि बेरियम कार्बोनेट सस्पेंशन में हम CO2 को भी क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। ये हमारा क्या हो गया, इनऑर्गेनिक एनालिसिस। ऑर्गेनिक एनालिसिस में अगर देखा जाए तो जो शुगर के प्रोडक्ट होते हैं उसमें हम टर्बिडिटी को चेक कर सकते हैं। एक और एग्जांपल देखें तो जो अल्कोहल होता है उसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, बेंजीन की मतलब डिटेक्शन कर सकते हैं कि बेंजीन आपको पता होगा थोड़ा वैसा हो जाता है अल्कोहल के अंदर, ठीक है। बाकी इसमें हम कैसे कर सकते हैं, तो इसको हम थोड़ा सा क्या कर सकते हैं, पानी मिला देंगे तो इमिसिबल सस्पेंशन हम यहाँ पर बना सकते हैं। बायोकेमिकल की बात करें तो जो हमारे ब्रोथ मीडियम होता है उसके अंदर जो हमारे टेस्ट बैक्टीरियम है वो हमारे आ जाते हैं। अब अगर आपको याद हो तो माइक्रोबायोलॉजी हमने पढ़ा था कि अगर हम इस तरह जनरेट करते हैं तो वहाँ थोड़ा सा हमको टर्बिडिटी जरूरत होती है और टर्बिडिटी के बेस पर हम बताते हैं कि इसके अंदर कितने हमारे बैक्टीरिया प्रेजेंट है। तो इसी टर्बिडिटी के बेस पर हम यहाँ पर जो भी हमारे बैक्टीरियम है उनकी ग्रोथ को हम पता लगा सकते हैं। जितनी ज़्यादा टर्बिडिटी उतनी ज़्यादा हमारे यहाँ पर ग्रोथ होगी। एग्जाम्पल हमारे क्या estimation of amount of amino acid या विटामिन या एंटीबायोटिक, इनकी भी हम मेजरमेंट को यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद और देखा जाए तो जो हमारे हाई पॉलीमर्स होते हैं उनके भी हम मॉलिक्यूलर वेट वगैरह को यहाँ डिटरमाइन कर सकते हैं। तो ये थी हमारी कुछ बातें एप्लीकेशन जो हम यहाँ पर कर सकते हैं अपने इसी की मदद से। एक और एग्जाम्पल जैसे हमारा ब्लड के अंदर जो एंटीबॉडीज होते हैं इम्यूनोग्लोबुलिन, तो इनको भी हम मेजर कर सकते हैं। इसकी मदद से ब्लड हमारा लिक्विड एक तरह से हो जाएगा और इम्यूनो एंटीबॉडी जो हमारे होंगे वो सस्पेंशन की तरह पूरा यहाँ पे काम करेंगे।
तो I hope आपको ये पूरी कहानी समझ आ गई होगी। अब इन द केस अगर आपको कोई भी डाउट है नेफेलो टर्बिडोमेट्री के अंदर तो आप कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं। बाकी जो प्रिंसिपल वाला पार्ट था वो हमारा मेन था, वो मैंने समझा दिया। बाकी instrumentation वगैरह भी आपने देख लिया होगा। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको सारा कुछ समझ आ गया होगा। अब अगर आपको कोई भी डाउट है कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं हम आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए friend thank you, take care and आप सभी लोग अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।